Shah Rukh Khan की पठान के बाद अब सबको इंतजार है Jawan Movie का। जवान फिल्म की कहानी एक रिवेंज एक्शन थ्रिलर होने वाली है। फिल्म की कहानी शुरू होती है एक खुफिया आइलैंड से, जहां सीबीआई ऑफिसर राज ठाकुर यानी कि Shah Rukh Khan अपनी टीम के साथ किसी को पकड़ने आता है, लेकिन उस खुफिया आइलैंड के रास्ते पर पहले से ही बॉम्ब प्लांट किए होते हैं जो एक एक करके ब्लास्ट होने शुरू हो जाते हैं और सीबीआई की टीम ऑफिसर्स मारे जाते हैं। अब ये खबर सब जगह फैल जाती है कि सीबीआई ऑफिसर राज ठाकुर और उसकी टीम एक सीक्रेट मिशन के दौरान मारे गए। इस घटना के तीन महीने बाद फिर से उस खुफिया आइलैंड पर एक आदमी जिसका आधा चेहरा जला हुआ होता है, अपने चेहरे पर पट्टियां बांध रहा होता है और किसी अटैक की तैयारी कर रहा होता है। असल में वो आदमी और कोई नहीं बल्कि सीबीआई ऑफिसर राज ठाकुर ही होता है, जिसका आधा चेहरा बॉम्ब ब्लास्ट के कारण झुलस गया होता है। लेकिन राज ठाकुर उस आइलैंड पर जिंदा कैसे बच गया और राज ठाकुर उस आइलैंड पर रहकर क्या प्लान कर रहा है, ये हमको आगे की कहानी से पता चलने वाला है। राज ठाकुर अपने मिशन पर अकेला नहीं होता, उसके साथ उसकी एक टीम भी होती है, लेकिन ये टीम सीबीआई ऑफिसर्स की नहीं होती जो राज ठाकुर के साथ उस आइलैंड पर आए थे। वो सारे सीबीआई ऑफिसर्स तो मारे जा चुके हैं, लेकिन राज ठाकुर ने एक नई टीम तैयार कर ली है। राज ठाकुर मुंबई पहुंचकर एक बहुत बड़े बिजनेसमैन शंकर, जो असल में माफिया डॉन होता है, को मारने चला जाता है। शंकर, जिसका फिल्म में रोल विजय सेतुपति प्ले कर रहे हैं, के बारे में खबर मिलती है कि शंकर एक मॉल में आने वाला है। राज ठाकुर रास्ते में ही शंकर की कार पर हमला कर देता है, लेकिन उस कार में शंकर नहीं बल्कि उसकी वाइफ अनु होती है। अनु का फिल्म में रोल Sanya मल्होत्रा प्ले कर रही है। राज ठाकुर शंकर की वाइफ अनु को ही पकड़कर अपने साथ ले जाता है। पुलिस भी वहां पहुंच जाती है, लेकिन राज ठाकुर पुलिस को चकमा देकर अनु को उसी खुफिया आइलैंड पर ले जाकर कैद कर देता है। लेकिन पुलिस ऑफिसर समर राज ठाकुर के चेहरे पर पट्टियां बंधी होने के बावजूद भी उसको पहचान लेता है। अब पुलिस को शक होने लग जाता है कि शंकर की वाइफ का किडनैप करने वाला राज ठाकुर ही हो सकता है, लेकिन राज ठाकुर जिंदा कैसे बच गया और वो माफिया डॉन शंकर को क्यों मारना चाहता है, ये पुलिस को समझ में नहीं आ रहा होता। इधर माफिया डॉन शंकर को भी ये समझ में नहीं आ रहा होता कि चेहरे पर पट्टियां बांधे हुए ये इंसान उसको क्यों मारना चाहता है। पुलिस राज ठाकुर की वाइफ सपना, जिसका फिल्म में रोल नयनतारा प्ले कर रही हैं, को पूछताछ के लिए पुलिस स्टेशन लेकर आते हैं। पुलिस ऑफिसर समर राज ठाकुर की वाइफ सपना को उस शख्स की तस्वीर दिखाता है जिसने शंकर की वाइफ अनु का किडनैप कर लिया होता है। सपना उस तस्वीर को देखकर पहचान जाती है, लेकिन सपना पुलिस को बताती है कि वो इस तस्वीर वाले शख्स को नहीं पहचानती। असल में राज ठाकुर की ही तरह दिखने वाला वो शख्स राज ठाकुर नहीं बल्कि राज ठाकुर का जुड़वा भाई राजा है। राज ठाकुर तो उस दिन ही आइलैंड पर मारा जा चुका था। मतलब फिल्म में शाहरुख खान का डबल रोल है। अब फिल्म की कहानी बैकग्राउंड में प्ले होने लग जाती है। आंध्र प्रदेश के एक छोटे से गांव में राजा राज नाम के दो जुड़वा भाई रहते थे। दोनों जुड़वा भाई बचपन से ही बहादुर और इंटेलिजेंट थे। दोनों भाइयों में एक दूसरे के लिए प्यार भी बहुत था। फिर जब दोनों बड़े हुए तो दोनों को आर्मी ज्वाइन करने के लिए ट्रेनिंग पर भेजा गया। वो दिन उन दोनों की ट्रेनिंग का आखिरी दिन था और अगले दिन दोनों जुड़वा भाई राज और राजा आर्मी जवान बनने वाले थे। लेकिन राजा को उस एक दिन पहले पता चलता है कि उनके ट्रेनिंग कैंप के पास बॉर्डर पर माफिया डॉन शंकर ड्रग्स का लेन देन करने वाला है। राजा अपने सीनियर्स को बिना बताए माफिया डॉन शंकर को पकड़ने अकेला ही चला गया। राजा अकेले ही शंकर और उसके आदमियों से लड़ता रहा। शंकर ने इससे पहले कि पुलिस उसके माल को पकड़ पाए अपने सारे माल को कहीं छुपा दिया, लेकिन राजा ने शंकर का सारा माल ढूंढकर उसे जला दिया। शंकर कैसे भी करके वहां से भाग गया। अब जब राजा के सीनियर्स को इसके बारे में पता चला तो उन्होंने राजा को आर्मी जवान बनाने से यह कहकर मना कर दिया कि राजा ने अपने सीनियर्स को बिना बताए ड्रग्स को पकड़वाने के लिए चला गया। लेकिन राजा के जुड़वा भाई राज को आर्मी जवान बना दिया गया और राजा अकेला ही वापस अपने गांव आ गया। फिर एक रात जब राजा अपने गांव में अपने माँ और पिता के साथ घर पर सो रहा था, तब माफिया डॉन शंकर जो राजा से बदला लेना चाहता है वहां आ जाता है। माफिया डॉन शंकर राजा के घर पर आग लगा देता है और उस आग में जलकर राजा के माँ बाप मारे जाते हैं, लेकिन राजा का आधा चेहरा झुलस जाता है और वो जिंदा बच जाता है। लेकिन राजा बच जाता है इसके बारे में माफिया डॉन शंकर नहीं जानता। इधर राजा का जुड़वा भाई राज, जिसको ये लगता है कि गांव में उसके घर पर आग लगना और उसके जुड़वा भाई माँ बाप का आग में जलकर मारा जाना सिर्फ एक हादसा था। इस हादसे के कुछ साल बाद राज ठाकुर को पता चल जाता है कि उसका जुड़वा भाई राजा जिंदा है और वो छुप कर माफिया डॉन शंकर से बदला लेने की प्लानिंग कर रहा है। तब तक राजे ठाकुर की शादी भी हो चुकी होती है और राज ठाकुर ने अपनी वाइफ सपना को सब कुछ बता दिया होता है। इधर माफिया डॉन शंकर को भी पता चल जाता है कि राजा जिंदा है और उसे मारना चाहता है। माफिया डॉन शंकर को यह भी पता चल जाता है कि राजा एक आइलैंड पर छुपा हुआ है और माफिया डॉन शंकर अपने आदमियों को लेकर राजा को मारने उस आइलैंड की तरफ निकल पड़ता है। असल में यह सारा प्लान राजा का ही बनाया हुआ होता है। राजा ने जानबूझकर माफिया डॉन शंकर तक ये इंफॉर्मेशन पहुंचा दी थी कि वो इस आइलैंड पर छुपा हुआ है, क्योंकि राजा जानता है कि शंकर राजा को मारने उस आइलैंड पर जरूर आएगा, इसलिए राजा ने आइलैंड के रास्ते पर पहले से ही बॉम्ब प्लांट किए हुए थे। इधर राजा के जुड़वा भाई राज ठाकुर, जो अब सीबीआई ऑफिसर बन गया है, को भी ये खबर मिल जाती है कि राजा माफिया डॉन शंकर को उस आइलैंड पर बुलाकर मारने वाला है, इसलिए राज ठाकुर भी अपने भाई को कानून हाथ में लेने से रोकने के लिए उस आइलैंड की तरफ अपनी टीम के साथ निकल पड़ता है। लेकिन रास्ते में जो बॉम्ब राजा ने माफिया डॉन शंकर के आदमियों के लिए प्लांट किए होते हैं वो सीबीआई की टीम के आने पर ब्लास्ट हो जाते हैं और सीबीआई के बहुत से ऑफिसर्स मारे जाते हैं। इधर माफिया डॉन शंकर भी वहां आ जाता है। शंकर वहां सीबीआई ऑफिसर राज ठाकुर पर हमला कर देता है। माफिया डॉन शंकर जो ये नहीं जानता कि राजा का कोई जुड़वा भाई भी है, राज ठाकुर को ही राजा समझ बैठता है। अब दोनों के बीच जबरदस्त फाइट होती है। सीबीआई ऑफिसर राज ठाकुर जो अब अकेला रह जाता है को माफिया डॉन शंकर अपने आदमियों के साथ मिलकर मार देता है। जब तक राजा उस जगह पर पहुंचता है तब तक माफिया डॉन शंकर राज ठाकुर को मारकर वहां से भाग चुका होता है, क्योंकि माफिया डॉन शंकर ये समझ रहा होता है कि उसने अपने दुश्मन राजा को मार दिया है। अब राजा और भी खूंखार हो चुका होता है और माफिया डॉन शंकर को जान से मारना चाहता है। इधर जब राजा ने माफिया डॉन शंकर की वाइफ अनु का किडनैप कर लिया और बदले में माफिया डॉन शंकर को उसी आइलैंड पर आने को कहा, तब माफिया डॉन शंकर को भी ये पता चल गया कि राजा अभी जिंदा है और जिसको उसने जान से मारा था वो राजा नहीं बल्कि राजा का जुड़वा भाई सीबीआई ऑफिसर राज ठाकुर था। अब माफिया डॉन शंकर फिर से पूरी तैयारी के साथ उस आइलैंड पर चला जाता है। अब राजा और शंकर के बीच जबरदस्त फाइट होती है। इससे पहले कि पुलिस वहां पहुंच पाए, राजा माफिया डॉन शंकर को जान से मार देता है और पुलिस राजा को गिरफ्तार कर लेती है और राजा को कोर्ट में 10 साल की सजा सुनाई दी जाती है। तो दोस्तों, आगे की कहानी में क्या होगा ये हम आपको अपनी अगली fan theory video Jawan part two में बताएंगे। तो हमारी आज की वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका थैंक्स।